नमस्कार, स्वागत है आपका Wake Up India में। मैं हूं रक्षिता मिश्रा। कई बार कुछ खबरें मन विचलित कर देती हैं, मानवता को शर्मसार कर देती हैं। आज जो खबर मैं आपको बताने जा रही हूं उसे देखने के बाद इंसानियत से आपका भरोसा उठ जाएगा। खबर है बिहार के समस्तीपुर से, जहां एक माता-पिता अपने बेटे के शव को घर ले जाने के लिए सड़कों पर भीख मांग रहे हैं। आइए जानने की कोशिश करते हैं क्या है पूरा मामला आज के इस वीडियो में। दरअसल बिहार के समस्तीपुर से एक वीडियो सोशल मीडिया पर बहुत ही तेजी से वायरल हो रहा है। इस वीडियो में एक बेबस माता-पिता सड़कों पर भीख मांग रहे हैं। मीडिया रिपोर्ट्स के अनुसार ताजपुर थाना क्षेत्र के आहार कस्बे से 25 वर्षीय महेश ठाकुर के बेटे, जो मानसिक रूप से विक्षिप्त था, वो 25 मई को लापता हो गया। परिवार वालों ने बेटे को बहुत ढूंढा पर वो नहीं मिला। इस बीच 7 जून को पता चला कि पड़ोस के इलाके में एक शव मिला है। जब अपने बेटे का शव पहचानने के लिए माता-पिता सदर अस्पताल पहुंचे तो पोस्टमार्टम कर्मी ने उन्हें शव दिखाने से साफ मना कर दिया। काफी गिड़गिड़ाने के बाद पोस्टमार्टम कर्मी ने शव दिखाया तो माता-पिता ने अपने बेटे को पहचान लिया। अब हैरानी की बात यह है कि अस्पताल के कर्मचारी ने शव के बदले माता-पिता से पचास हजार रुपए की घूस की मांग की। माता-पिता ने अस्पताल के कर्मचारी को बहुत समझाया कि वे गरीब हैं, इतने सारे पैसों का इंतजाम नहीं कर सकते, लेकिन अस्पताल ने उन्हें शव नहीं दिया। आखिरकार लाचार होकर माता-पिता को भीख मांगने के लिए मजबूर होना पड़ा। भीख मांगने का वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल होने के बाद अस्पताल प्रशासन की नींद टूटी और उन्होंने आनन-फानन में शव वाहन से शव को माता-पिता के घर भेज दिया। जब मामले ने तुल पकड़ा तो अस्पताल प्रशासन ने एक जांच कमेटी बनाने का ऐलान किया। ये पहली बार नहीं है जब बिहार से इस तरह की विचलित करने वाली खबरें सामने आई हैं। नीतीश कुमार जी बिहार के सीएम तो बन जाते हैं, लेकिन अपनी जिम्मेदारियों को नजरअंदाज कर देते हैं। मैं आपको बता दूं कि बिहार में सरकारी के नाम पर स्कूल हो या अस्पताल, बिना घूस के कोई काम नहीं होता। बिहार के सरकारी अस्पताल में इलाज तो दूर की बात है, मरीजों को भर्ती करने के लिए बेड तक उपलब्ध नहीं होता। बिहार के ज्यादातर सरकारी अस्पताल में कॉन्ट्रैक्ट बेस पर कर्मचारी होते हैं, जिन्हें समय पर वेतन नहीं मिलने के कारण वे मरीजों के परिजनों की मजबूरी का फायदा उठाकर उन्हें लूटते हैं और उनसे मुंह मांगी घूस की डिमांड करते हैं। इलाज से लेकर शव ले जाने तक हर चीज में घूस ली जाती है और मजबूर और लाचार लोग इन्हें घूस दे भी देते हैं। इन घूसखोरों से कोई सवाल करने वाला नहीं है, जिसके कारण दिन ब दिन बिहार में भ्रष्टाचार बढ़ता ही जा रहा है। और हमेशा की तरह राज्य सरकार नीतीश कुमार जी की सोच भी बीमार पड़ गई है, जिन्हें बिहार के लोगों की तकलीफें दिखाई नहीं देती। बिहार हर मामले में आज से कई साल पहले जिस स्टेज पर था, आज भी वहीं पर है।
फिर चाहे वो शिक्षा विभाग हो या फिर स्वास्थ्य विभाग या फिर रोजगार के मामले में, बिहार भारत के सबसे पिछड़े राज्यों में से एक है, जहां सरकार पब्लिक के खून पसीने की कमाई को अपना माल समझ अपना घर भर लेती है, जिसके कारण बिहार में कभी कोई सुधार नहीं हो पाती। तो अब नीतीश सरकार को बिहार की जनता की आवाज़ सुननी होगी और सरकारी विभाग में सुधार लाना होगा। साथ ही बिहार में भ्रष्टाचार को जड़ से उखाड़ना होगा, क्योंकि बिहार भ्रष्टाचार की नदी में डूबता जा रहा है। आप हमारी बातों से कितना सहमत हैं हमें कमेंट करके बताइए और साथ ही बिहार सरकार से आपको क्या शिकायत है वो भी हमें कमेंट करके बताइए। हमें सपोर्ट करने के लिए और देश और दुनिया की ज़रूरी खबरें देखने और सुनने के लिए Wake Up India को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाइए। वीडियो देखने के लिए शुक्रिया। जल्द मिलते हैं नई खबर के साथ।